Hello everyone, myself doctor pulkit sharma, currently intern doctor. तो आज के इस वीडियो में अपन बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश के राउंड टू के Expected Cutoff क्या रह सकती है NEET 2023 के लिए। जैसे कि आपको पता है यूपी के 85% स्टेट कोटा के लिए राउंड वन का आपका रिजल्ट आ चुका है। राउंड वन की कट ऑफ से राउंड टू की कट ऑफ में क्या डिफरेंस आ सकता है, गवर्नमेंट कॉलेजेस की कट ऑफ में, प्राइवेट कॉलेजेस की कट ऑफ में क्या Expected Cutoff रह सकती है राउंड टू की, इसके बारे में बात करेंगे, डिटेल में डिस्कशन करेंगे। तो वीडियो पूरा देखिएगा जिससे कि आपको चीज़ें समझ में आए। अगर आप उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते हैं स्टेट कोटा से, तो आपको कहाँ पे counselling करानी है, आपके अदर ऑप्शन आपको क्या रखने हैं, ऑल इंडिया कोटा में आपको ऑप्शंस रखने हैं नहीं रखने, या स्टेट में आपको कॉलेज मिल जाएगा, इस बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो यूपी के राउंड वन की कट ऑफ की मैं बात करूँ, ये आपकी जो पीडीएफ डाउनलोड हुई थी, क्योंकि अभी वेबसाइट क्रैश हो रखी है, वेबसाइट अभी भी काम नहीं कर रही है रिजल्ट आने के इतने टाइम बाद भी, ठीक है। तो ये यूपी के राउंड वन की आखिरी कट ऑफ है जो मैं आपको बता रहा हूँ, और ये जौनपुर के मेडिकल कॉलेज की आखिरी कट ऑफ है। जौनपुर, मिर्जापुर, गाजीपुर यही कॉलेज होते हैं जिनमें आखिरी कट ऑफ जाती है, लास्ट में कॉलेज अलॉट होता है, ठीक है। तो आप उम्मीद करिए कि ये लास्ट कट ऑफ है, इसमें थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है, क्या पता जौनपुर की जगह गाजीपुर में गई हो आखिरी कट ऑफ, है ना। तो वो जो चेंज होंगे वो मैं आपको बता दूंगा। अभी एज ऑफ now जो डिटेल्स हैं उसमें ये कट ऑफ लास्ट है जो जौनपुर की कॉलेज में आखिरी सीट मिली है, ठीक है। यूआर कैटेगरी में मिला है twenty thousand six hundred and eight, बीस हज़ार छः सौ आठ पे, ओबीसी में बाईस हज़ार सात सौ पैंतालीस पे, ईडब्ल्यूएस में बाईस हज़ार चार सौ तिरासी पे, एससी कैटेगरी में one lakh fifty two thousand and ninety one पे और एसटी कैटेगरी में पाँच लाख पंद्रह हज़ार तीन सौ उनतीस पे आपको आखिरी कॉलेज मिला है, ठीक है। अगर अग-, दूसरे कॉलेज की बात करूँ जैसे गाजीपुर, मिर्जापुर, इसमें थोड़ा सा आप ऐड करके चलिए, वहाँ तक जा सकता है। मैक्सिमम यूआर बीस आठ सौ तक मिला होगा, ओबीसी में बाईस नौ सौ तक मिला होगा, ईडब्ल्यूएस मैक्सिमम बाईस सात सौ और आपका एस टी एस सी में भी थोड़ा सा ऊपर तक मिला होगा, ठीक है। ये आप वेरिएशन मान के चलिए हो सकता है, क्योंकि वेबसाइट अभी आपकी ठीक से काम नहीं कर रही है तो एग्जैक्ट डाटा मैं आपको नहीं बता पा रहा हूँ, पर आप यहीं तक मान के चलिए एक्सपेक्टेड यहीं कट ऑफ रही होगी, ठीक है। इसके बाद में अपन चलते हैं राउंड वन से राउंड टू में क्या चेंजेस आ सकते हैं, ठीक है। बहुत कम उम्मीद है पहली बात तो कट ऑफ डिक्रीज होने की अनएक्सपेक्टेडली, क्योंकि उत्तर प्रदेश के बहुत ही स्ट्रिक्ट नियम है राउंड वन के। अगर आप रिपोर्ट नहीं करते हो तो थर्टी थाउजेंड जो आपकी सिक्योरिटी डिपॉजिट है वो जब्त कर ली जाती है। बाकी और स्टेट्स में, ज़्यादातर स्टेट्स में आपको फ्री एग्जिट का मौका मिलता है। स्टूडेंट अगर नहीं ज्वाइन करता है, अच्छा कॉलेज उसको नहीं मिलता है, लास्ट के कॉलेज उसको मिल रहे होते हैं तो वो छोड़ सकता है, ऑल इंडिया कोटा के सेकंड राउंड में ट्राई कर सकता है, फिर उसको अगेन स्टेट के सेकंड राउंड में मौका मिल जाता है counselling में पार्टिसिपेट करने का। उत्तर प्रदेश में थर्टी थाउजेंड सिक्योरिटी डिपॉजिट का सीधा नुकसान होता है, जिससे कि देखा गया है पिछले सालों में स्टूडेंट सीधा ज्वाइन कर लेते हैं यूपी के राउंड वन में, और यूपी के राउंड टू में काफ़ी कम सीटें आती है, आपकी ना के बराबर सीटें आती हैं। और दूसरा फैक्टर ये भी है कि बहुत सारे बच्चे भी उत्तर प्रदेश के ऐसे हैं जिन्होंने राउंड वन में रजिस्ट्रेशन नहीं करा, कोई भी उनका इशू हो सकता है, जैसे कि उनका कोई कास्ट सर्टिफिकेट है वो रिन्यू नहीं हो पाया एक अप्रैल दो हज़ार तेईस के बाद का, तो वो इस वजह से राउंड वन में पार्टिसिपेट नहीं कर रहे थे, या फिर उनको ल-, उनका जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है वो पूरी तरीके से फिल नहीं हो पाया था, ठीक है, पूरा वो ट्रांजेक्शन नहीं कर पाए थे, ये भी रीज़न है कुछ बच्चों का। कुछ बच्चे ऑल इंडिया कोटा के सेकंड राउंड में ट्राई करना चाहते हैं, उनको यूपी के रूल्स स्ट्रिक्ट लगते हैं, इसलिए ऑल इंडिया कोटा में ट्राई करके स्टेट के सेकंड में आना चाहते हैं। तो बहुत सारे आपके फ्रेश रजिस्ट्रेशन होने की उम्मीद है। तो कट ऑफ ऑलमोस्ट सेम रहेगा, ठीक है, इसमें ज़्यादा चेंज आने की उम्मीद नहीं है। आपके उत्तर प्रदेश से आप बिलोंग करते हो तो जो आपका कट ऑफ है थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है। ऑल इंडिया रैंक 200 से 300 रैंक में डिफरेंस आ सकता है, मैक्सिमम 500 रैंक का डिफरेंस आ सकता है ऑल इंडिया रैंक, ठीक है। स्टेट रैंक में तो ना के बराबर डिफरेंस आएगा, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश से आप बिलोंग करते हो, अगर कॉलेज नहीं मिला है तो फिर ऑल इंडिया कोटा की तरफ आपको जाना पड़ेगा, वहाँ पे आपको सोचना पड़ेगा कॉलेज का, ठीक है। प्राइवेट का क्या रहा और यूपी के गवर्नमेंट के बारे में भी मैं बताऊँगा आपको। उससे पहले आप अगर NEET 2023 के लिए पर्सनलाइज काउंसलिंग कराना चाहते हैं तो इस Whatsapp नंबर पे आप मैसेज कर सकते हैं, जिसमें आपको ऑल इंडिया कोटा और स्टेट कोटा दोनों की काउंसलिंग मिल जाएगी। दो तरीके के प्लान है, प्लान वन, प्लान टू, ठीक है। प्लान वन में आपको 15% ऑल इंडिया कोटा की choice preference list, 85% state quota की प्रेफरेंस लिस्ट, बॉन्ड की पीडीएफ, कॉलेज फीस की पीडीएफ, NEET पीजी की सीट, लास्ट ईयर का all India quota state quota का data, 24/7 WhatsApp assistance last round तक, डिसीजन मेकिंग में आपको मदद, कहाँ कॉलेज लेना चाहिए, स्टेट में ऑल इंडिया कोटा में किस राउंड में लेना चाहिए, किस राउंड तक जाना चाहिए, कब फ्री एग्जिट करना है, कब अपग्रेड करना है, ये सारी डिसीजन मेकिंग में आपको मदद मिल जाएगी। आपको बेस्ट कॉलेज आपके रैंक पे दिलाने की कोशिश करी जाएगी। प्लान सेकंड है, उसमें प्लान फर्स्ट के तो सारे फीचर जो मैंने बताया वो मिलेंगे ही मिलेंगे, साथ में आपको कॉलिंग असिस्टेंस मिलेगा लास्ट राउंड तक। जो स्टूडेंट या जो पेरेंट्स आते हैं उनके डाउट कॉल पे सॉल्व हो, वो प्लान भी ले सकते हैं। कैसे ज्वाइन करना है, इस नंबर पे आपको Whatsapp पे सबसे पहले मैसेज करना है, ठीक है। सबसे पहले आप इस नंबर पे Whatsapp पे मैसेज करोगे, फिर इस पे आपको फ़ोन पे, जी पे, पेटीएम के थ्रू पे करना है जो भी अमाउंट आप जो भी प्लान ज्वाइन करना चाहते हैं। फिर उसके बाद में आपको स्क्रीनशॉट पे करने के बाद सेम Whatsapp नंबर पे शेयर करना है और पर्सनलाइज Counselling program में आप एनरोल हो जाओगे, ठीक है। अब आ जाते हो यूपी के प्राइवेट कॉलेजेस की कट ऑफ के ऊपर। देखो यूपी एक ऐसा स्टेट है जहाँ पे राउंड वन से राउंड टू में कट ऑफ इंक्रीज होती है, क्योंकि फर्स्ट राउंड में जो बच्चे हैं उसके बाद में सेकंड राउंड में पूरे इंडिया के बच्चे यूपी में आते हैं सीट्स लेने के लिए, ठीक है। फर्स्ट राउंड में ही आ जाते हैं पूरे इंडिया से सीट लेने के लिए, क्योंकि एक यूपी आपका एक ओपन स्टेट है, ठीक है। यहाँ पे आपको नॉर्थ इंडिया की कल्चर भी मिल जाती है, यूपी में कई सारे प्राइवेट कॉलेज भी हैं, फीस भी कंपेरेटिवली कम है। नॉर्थ इंडिया में अगर बात करो तो काफ़ी कम फीस है उत्तर प्रदेश के प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस की। तो आपके राउंड वन में काफ़ी बच्चे पार्टिसिपेट करते हैं और राउंड टू में और ज़्यादा बच्चे पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, ठीक है। तो कट ऑफ आपकी इंक्रीज़ होती है। और दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्टर, यूपी में जो सिक्योरिटी डिपॉजिट है आपका वो आपको वापस नहीं मिलता है, फ्री एग्जिट का ऑप्शन नहीं है और बहुत बड़ी अमाउंट होती है आपकी, ठीक है। 2 लाख रुपए आपकी एक बहुत बड़ी अमाउंट है जो आपको वापस से नहीं मिलती है अगर आप ज्वाइन नहीं करते हो राउंड वन में कॉलेज तो, ठीक है। इसलिए जो टॉप के कॉलेजेस हैं इनका तो डेफिनेटली कट ऑफ बढ़ेगा, जैसे शारदा हुआ, श्री राम मूर्ति बरेली हुआ, हिंद का हुआ कॉलेज, है ना। शुभ्रति हुआ, सरस्वती हुआ, मुजफ्फरनगर का कॉलेज हुआ, रोहिलखंड हुआ, केडी मथुरा, ठीक है। ये कुछ टॉप के मेडिकल कॉलेजेस हैं। इसके अलावा नोएडा का कॉलेज भी है, ठीक है। ये कुछ ऐसे कॉलेजेस हैं जिनका कट ऑफ डेफिनेटली बढ़ेगा और बाकी के जो नीचे के कट ऑफ हैं, थोड़े से लो रैंकिंग वाले कॉलेजेस हैं, उनका भी कट ऑफ डेफिनेटली इंक्रीज होने वाला उत्तर प्रदेश में। अगर माइनॉरिटी की बात करो या फिर नॉर्मल सीट्स की बात करो तो आप, है ना, सभी का कट ऑफ इंक्रीज होने वाला है, क्योंकि आपके बहुत ही कम सीटें वैकेंट होने वाली हैं। क्योंकि सीटें वैकेंट इसलिए नहीं होगी क्योंकि अगर किसी को सीट छोड़नी है तो उसको अपनी सिक्योरिटी डिपॉजिट जो अच्छी खासी अमाउंट है वो छोड़नी पड़ेगी। जिसको सीट एक बार मिल जाती है उत्तर प्रदेश का तो उसने पूरा माइंड मेकअप करके सीट फिल करी है उत्तर प्रदेश के अंदर, ठीक है, कि वो छोड़ेगा नहीं, वो वहाँ पे एडमिशन लेना चाहता है। उनमें से कुछ बच्चे ही छोड़ते हैं सीटें, इस वजह से आपकी कुछ सीटें ही आती हैं राउंड टू में, इसकी वजह से कट ऑफ बहुत ही ज़्यादा बढ़ने वाला है। और साथ में अभी हाई स्टूडेंट, जो हाई मार्क्स के स्टूडेंट, उनको बाद में लगता है राउंड टू में कि उनको यूपी में कॉलेज लेना चाहिए, तो वो बच्चे भी अप्लाई करेंगे, जिसकी वजह से कट ऑफ आपकी डेफिनेटली बढ़ने वाली है। कुछ कॉलेजेस की कट ऑफ आपकी सेवेंटी टू एट्टी मार्क्स तक बढ़ने वाली है ना। कुछ कॉलेज में थोड़ा कम डिफरेंस आएगा, पर हर कॉलेज की कट ऑफ आपकी बढ़ने वाली है। तो अगर आप प्राइवेट के बारे में सोच रहे हो उत्तर प्रदेश का, तो आप अपने बैकअप ऑप्शंस भी लेके चलिएगा, ठीक है। बैकअप ऑप्शंस में आप और अदर स्टेट्स के बारे में भी सोच सकते हैं, जो आपके ओपन स्टेट्स हैं, डीम्ड के बारे में भी सोच सकते हैं। तो आपकी हर तरह की counselling यहाँ पे कवर करी जाती है, चाहे प्राइवेट की हो, गवर्नमेंट की हो, ठीक है। आप कोई भी प्लान ज्वाइन करके आप counselling में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ठीक है। आपको इस Whatsapp नंबर पे मैसेज करना रहेगा। तो यूपी से बिलोंग करते हैं, गवर्नमेंट कॉलेज की, प्राइवेट कॉलेज की counselling करा रहे हैं, तो उत्तर प्रदेश के रूल्स की वजह से आप एक्सपेक्ट करिए कि आपको कोई ज़्यादा फ़ायदा राउंड वन से राउंड टू में नहीं होने वाला है। जो आपकी राउंड वन की कट ऑफ चली गई है, ऑलमोस्ट वही फाइनल कट ऑफ है। मॉपअप राउंड में गवर्नमेंट कॉलेजेस को फ़ायदा हो सकता है, गवर्नमेंट कॉलेजेस की जो counselling करा रहे हैं उनको फ़ायदा हो सकता है, पर अगेन वो रिस्की होता है, ठीक है, क्योंकि मॉपअप राउंड में कितनी सीटें आएंगी, कितनी सीटें आपकी पीएच की नॉर्मल सीट्स में कन्वर्ट होगी, नो बडी नोज। और कितने बच्चे आपसे आगे वाले एक्सपेक्ट कर रहे हैं यूपी में रुकने की मॉपअप राउंड में, जो आपका थर्ड राउंड होता है उसमें, तो ये भी अपने को पता नहीं है। तो वो थोड़ा रिस्की राउंड होता है, कितनी सीटें आती है, कितने बच्चे टॉपर्स रुकते हैं, ये अपन एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। और प्राइवेट कॉलेज की तो सेकंड राउंड से भी ज़्यादा कट ऑफ जाती है मॉपअप राउंड में, थर्ड राउंड में। प्राइवेट कॉलेज में तो ना के बराबर सीटें आती है आपकी थर्ड राउंड में, तो वो बहुत ही ज़्यादा चले जाती है, ठीक है। 550 तक आपकी कुछ कॉलेजेस की कट ऑफ चले जाती है, 570, 580 तक चले जाती है। तो आप यूपी के अलावा प्राइवेट में और ऑप्शंस का भी माइंड में रखिए। और गवर्नमेंट कॉलेज की अगर counselling करा रहे हैं तो ऑल इंडिया कोटा के सेकंड राउंड और थर्ड राउंड को काफ़ी सीरियसली लीजिएगा, ठीक है। Thanks for watching, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक कर देना अगर वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा तो।